Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज के वीडियो में बात करेंगे आरबीएल बैंक के बारे में। आरबीएल बैंक में जिस हिसाब से करेक्शन चल रहा है, ये स्टॉक में अगर किसी के पोर्टफोलियो में स्टॉक है तो उनको क्या करके चलना चाहिए आगे के लिए। अगर इस स्टॉक में हम देखेंगे एक हफ्ते में एक थर्टी परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है और इस स्टॉक में अगर आप बने हुए हैं तो आपको क्या करना चाहिए, स्टॉक में से निकल जाना चाहिए। क्या ये एस बैंक बन सकता है? ऐसा भी सिनारियो लग रहा है कि ये एस बैंक बन सकता है। एक ज़माना था जो कि ये स्टॉक में ऐसे बोलते थे कि ये stock H D F C next H D F C हो सकता है, लेकिन अभी का जमाना जब ऐसा सिचुएशन आ चुका है जो कि अभी ऐसे बोला जा रहा है कि ये स्टॉक एस बैंक बन सकता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इस स्टॉक को आगे के लिए हमें क्या करके चलना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ में अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई स्टॉक है तो उसका एनालिसिस देखना चाहते हैं, यहाँ पे आके वीडियो में जरूर देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे का जो एमडी थे पहले विश्ववीर आहूजा जी ने, वो तो जा चुके हैं। तो अभी जो नया एमडी है, अभी राजीव जी को अपॉइंट किया गया है। तो इस स्टॉक में इसका, इस बैंक के बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे एनपीए का प्रॉब्लम है। अगर हम देखेंगे अभी 300 करोड़ का यहाँ पे जो कि लोन दिया हुआ है, उसका ही प्रॉब्लम की वजह से ऐसा ही सब मतलब बैंक में बहुत सारा प्रॉब्लम चल रहा है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे स्टॉक में देखिए हर एक क्वार्टर में यहाँ पे रेवेन्यू तो आ रहा है, रेवेन्यू में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे आप देखिए एनपीए हर एक क्वार्टर में बढ़ते जा रहा है। ठीक है, अभी आके लास्ट सितंबर की बातें अगर करेंगे तो यहाँ पे 5.4% का एनपीए था। तो ये एनपीए इस बैंक में बढ़ते जा रहा है, इसके वजह से तो यहाँ पे ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, स्टॉक नीचे गिरते जा रहा है। लेकिन अभी का सिनारियो पे क्या लगता है, ये स्टॉक और वहाँ पे नीचे गिर सकता है? अगर ऐसा हम देखेंगे, मुझे ऐसा लगता है मार्केट में अभी बहुत पैनिक चल रहा है, पैनिक चल रहा है न्यूज़ की वजह से। और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके वजह से इतना बड़ा पैनिक आ चुका है जो कि थर्टी परसेंटेज का यहाँ पे करेक्शन हो चुका है अगर एक वीक की बात करेंगे तो। लेकिन अगर किसी के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है, अगर किसी के पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक में तो कारोबार चल रहा है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे रेवेन्यू तो चल रहा है, रेवेन्यू में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वही प्रॉब्लम है एनपीए का प्रॉब्लम है और प्रॉफिट यहाँ पे जनरेट नहीं हो पा रहा है। लेकिन इसके बारे में अगर बात करेंगे, यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग देख लीजिए, जो कि प्रमोटर का होल्डिंग अगर देखेंगे तो ये बैंक में प्रमोटर की होल्डिंग बिल्कुल है ही नहीं। ठीक है, यहाँ पे एफआई का होल्डिंग है थर्टी वन परसेंटेज का है और डीआई का होल्डिंग अगर देखेंगे ट्वेंटी टू परसेंटेज का है और पब्लिक के पास में फोर्टी फाइव परसेंटेज का है। ठीक है, तो इस बैंक में जब हमने बात किया था कुछ महीने पहले, ये स्टॉक में मैंने भी एक बार बोला था, जिक्र भी किया था, मैंने इस स्टॉक को भी बाय किया था। ऐसा नहीं कि मैंने बाय नहीं किया था, मैंने भी अपना पोर्टफोलियो में लिया था। तो उसके बाद में हमारा टारगेट के हिसाब से जो टारगेट तक आया नहीं था, लेकिन स्टॉक में अभी बिल्कुल गिरावट चल रहा है। आपका वही मानना है कि क्या कर रहे हैं आप, आप मतलब स्टॉक को सेल करके निकल गए कि अभी भी वो स्टॉक में होल्डिंग बना हुआ है आपका? फ्रेंड्स, मैं तो बता, मैं तो अपना पोर्टफोलियो का कुछ हिस्सा लिया था जो कि थ्री परसेंट तक इन्वेस्टमेंट किया था, लेकिन मेरा पोर्टफोलियो में भी अभी भी है। इस स्टॉक को मैंने अभी तक भी सेल नहीं किया है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में जिस हिसाब से ब्रोकरेज ब्रोकरेज का राय वगैरह आता है ये स्टॉक में, मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अभी मुझे सेल नहीं करना है, क्योंकि अभी मार्केट में पैनिक चल रहा है, मार्केट में न्यूज़ चल रहा है। ये न्यूज़ की वजह से अगर मैं स्टॉक में सेल कर दूंगा तो ऐसा हो सकता है मुझे लॉस हो सकता है। अभी एक देखते हैं जिस हिसाब से अभी राजीव जी को यहाँ पे अपॉइंट किया गया कुछ दिन के लिए, तो उसके बाद में परमानेंट फिर यहाँ पे जब एमडी अपॉइंटमेंट होंगे तो उसके बाद में बैंक में क्या कुछ इम्प्रूवमेंट आता है कि नहीं, उसके बाद में फिर देखेंगे। तब तक मुझे लगता है ये बैंक में हमारा जो टारगेट है, हमारा जो टारगेट है swing trade का टारगेट है, मुझे लगता है ये swing trade का टारगेट अचीव हो सकता है, क्योंकि मेरा जो टारगेट है इस स्टॉक में मैंने जब लिया था, पोजीशन बनाया था, मैंने आपको भी बताया था इस स्टॉक में पहला जब आपको टारगेट लेना है, अगर आप इस स्टॉक में है होल्डिंग बना के रखा हुआ है आपका, तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा इस स्टॉक में बने रहिए, ठीक है। मैं आपको तो लॉस करने का बिल्कुल नहीं बताऊंगा। अगर आप यहाँ पे बने हुए हैं तो आप ये पहला टारगेट यहाँ तक इंतजार कीजिए, जो कि 222 तक अगर इंतजार करेंगे मुझे लगता है यहाँ पे ये टारगेट ज़रूर आपको देखने को मिल सकता है, जो कि 222 तक, ठीक है। ये पहला टारगेट है। अगर नेक्स्ट टारगेट की बात करेंगे, मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट के लिए भी स्टॉक बिल्कुल जा सकता है, ये नेक्स्ट टारगेट तक का, जो कि 271 तक, इस स्टॉक में 271 तक का टारगेट हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन फ्रेश किसी को इन्वेस्टमेंट करने के लिए मैं नहीं बता रहा हूँ, जिनके पोर्टफोलियो में है तो ये लेवल पे आप ज़रूर निकल सकते हैं। अगर आप प्रॉफिट में आते हैं तो यहाँ पे भी 222 के पास में निकल जाइए। अगर आप प्रॉफिट में नहीं है फिर भी आप यहाँ तक अगर रुकना चाहते हैं तो भी रुक सकते हैं। 271 तक एक स्टॉक ज़रूर आ सकता है, ठीक है। जिस हिसाब से यहाँ पे एक, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टॉक में जिस हिसाब से यहाँ पे एक all time high, sorry corona के बाद में यहाँ तक गया था, टेक्निकल पैटर्न के हिसाब से मुझे ऐसा लगता है यहाँ तक जरूर आ सकता है। उसके बाद में फिर से और एक बार कंसोलिडेशन हो सकता है भले, लेकिन यहाँ तक जरूर आ सकता है। लेकिन अगर आपको इंतजार करना है तो यहाँ तक आप इंतजार कीजिए। पहला जो टारगेट है जो कि 222 पे आप निकल जाइए अगर आप प्रॉफिट में होते हैं तो। उसके बाद में अगर प्रॉफिट में आप नहीं आते हैं तो 271 तक आप जरूर इंतजार कीजिए। मेरा जो टारगेट है मुझे ऐसा लगता है ये प्राइस ज़रूर आ सकता है जो कि आने वाले दिनों में। लेकिन ये स्टॉक में किसी को भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने के लिए मैं नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि स्टॉक अभी बहुत बियरिश जोन में चल रहा है। अगर हम आरएसआई की बात करेंगे, स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे 22 आरएसआई पे आ चुका है, ठीक है। अभी ये स्टॉक में जिस हिसाब से न्यूज चल रहा है, ये स्टॉक को बिल्कुल आप अवॉइड कीजिए, फ्रेश इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, क्योंकि ऐसा हो सकता है आप रिस्क लेके चल रहे हैं, आगे हो सकता है और थोड़ा सा जब गिरावट आए उस टाइम पे आप डर के फिर उस टाइम पे सेल कर दें, ठीक है। क्योंकि जिसी को जिसको रिस्क लेना है वो स्टॉक में देख सकता है, ठीक है, अपना मन बना सकता है, लेकिन इतना रिस्क भी मत लीजिए। अगर रिस्क लेना आपको नहीं है तो ये स्टॉक में बिल्कुल पोजीशन मत बनाइए, थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, क्योंकि जिस हिसाब से न्यूज़ चल रहा है फिर प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन अभी अगर हम बात करते हैं वो 271 लेवल तक यहाँ से 117 परसेंटेज का गेन है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में एक साल तो ज़रूर मिनिमम तो एक साल हमें लगेगा ये टारगेट अचीव करने के लिए। मैंने जिस हिसाब से पहले मैं बता रहा था उस टाइम पे कि हमें ये जो टारगेट है हमें सिक्स मंथ्स में अचीव हो सकता है, मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि सिक्स मंथ्स में ये टारगेट अचीव होगा। जिस हिसाब से न्यूज़ चल रहा है, जिस हिसाब से बैंक का सिनेरियो चल रहा है, हो सकता है एक साल यहाँ तक लग, लग जाएगा हमें एक हमारा जो टारगेट है निकलने के लिए। फिर भी उस टाइम पे देखेंगे मार्केट का सिनेरियो क्या है, वहाँ पे रिजल्ट क्या आता है, उस हिसाब से हम फिर डिसीजन लेंगे। आगे आने वाले दिनों में ये स्टॉक के बारे में डिस्कशन करेंगे कि ये स्टॉक में हमें कहाँ पे निकलना चाहिए। लेकिन अभी तो मैं बता रहा हूँ, अभी तक का मैं यही टारगेट लेके चला हूँ कि मेरा जो टारगेट रहेगा 272 है, ठीक है। अगर आप में से कोई प्रॉफिट में आ जाता है यहाँ पे 222 पे आप जरूर निकल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे न्यूज़ बेस्ड स्टॉक है तो उस टाइम पे बहुत सारा न्यूज़ आता है, उस टाइम पे मार्केट बियरिश हो जाता है, मार्केट में भारी बिकवाले आता है, तो उस टाइम पे प्रॉब्लम होता है। तो आपको अगर ऐसे हिसाब से अगर सेफली अगर प्ले करना है तो दूसरा स्टॉक में भी जा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल में बहुत सारा काफ़ी सारा स्टॉक अभी swing trade पे अवेलेबल है, जो कि अच्छा सा वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, उस स्टॉक को बिल्कुल कंसिडर कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है, ये वीडियो आप सबको देखना जरूरी है, क्योंकि आपको ये ट्रेडिंग जर्नल जरूर मेंटेन करना चाहिए, ठीक है। ये मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ये है, लेकिन ये सबको मेंटेन करना चाहिए। ट्रेडिंग जर्नल अगर आप मेंटेन करेंगे आपको कितना प्रॉफिट होता है, कितना लॉस होता है, ये सब चीज़ आप बढ़िया से सीख जाएंगे, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है ट्रेडिंग जर्नल मेंटेन करना। अगर आप नहीं करते हैं तो मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा ट्रेडिंग जर्नल जरूर मेंटेन कीजिए, तो ताकि आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं, प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकते हैं, आपको एक बढ़िया से ट्रैक रख सकते हैं, ठीक है। आपके पोर्टफोलियो में भी कोई भी स्टॉक है तो अगर आप उसका एनालिसिस देखना चाहते हैं यहाँ पे आके जरूर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।